नमस्कार दोस्तों स्वागत आपका अहामस्मी यूटूब चैनल पर मैं हूँ मनोजदत और आज हम डिसकस करने वाले हैं यूजी सी के द्वारा जो नेट परिक्षा ली जाती है और उसका जो फस्ट पेपर है जो कॉमन पेपर है उसमें एंटे द्वारा निरधार जो पाठ और उसक्जाम में फस्ट पेपर से रिलेटेड आपको कोई दिक्कत नहीं हो इस पेपर में जो भी लगी हुए है पॉइंट जो भी टॉपिक्स लगे हुए है उन सब टॉपिक्स पर रिलेटेड वीडियो जो है यहां से आपको मिलती रहेंगी ठीक है तो चलिए फ़ले ड आता है आपका common paper जो सबके लिए same होता है ठीक है जिसके बारे में हम discuss कर रहे हैं और 200 number का जो होता है वो आपका subjective paper होता है जिस subject से आपने भरा है net के लिए उस subject से आपके 200 number का question पूसर जाता है और total मिलाके 300 number का बनता है कितने प्रशना आते हैं इसकी दिवात करें तो पचास जो first paper है इस में से 50 question आते हैं 50 question जो हर question दो number का होता है और इस तरह से ये 100 number का paper बनता है जो आपका subjective है उसमें आपके 100 question पूछे जाते हैं और 100 questions मेंसे हर question जो है वो भी 2 number का होता है और इस तरह से 200 number का बन जाता है subjective आपका और इस तरह से पूरा paper जो है वो आपका 300 number का बनता है और इसमेंसे merit निकलती है net और jrf की अब कई बच्चों को यह फिकन confusion है कि net और jrf में क्या फरक है तो मान लीजिए कि एक paper है वो 100 number का है ठीक है net और jrf में फरक समझे क्या है कि मान लीजिए कोई paper है वो 100 number का है और सरकार इसमें जो है nta जो है वो दो merit निकालती है ठीक है जो छात्रवरती देती है जो fellowship देती है जो संस्ता वो दो इसमें जो है cut off निकालती है एक cut off होती है jrf के लिए ठीक है जो पहली cut off है वो होती है jrf के लिए jrf का मतलब है junior research fellowship यानि कि आपको PhD में research करते हुए आपको कुछ fellowship दी जाएगी सरकार की ओर से यह लगभख 35-40,000 के बीच में यह amount होता है और यह amount उनको मिलता है जो jrf वालों को होता है और मान लेजिए और जो दूसरी cut off होती है वो होती है net के लिए अब यह अजूम करके चले कि 100 नंबर का हमारा paper है और 100 नंबर के paper में से government ने 2 cut off निकाली एक cut off ने निकाली 70 ठीक है कि जिस भी बच्चे के 70 नंबर होंगे 100 में से उसको हम jrf देंगे ठीक है उसको jrf मिलेगा उसको research fellowship मिलेगा और जिन भी बच्चों के 60 नंबर होंगे ठ लेकिन उनको net उनका clear माना जाएगा ठीक है उनका net clear माना जाएगा उनको उनको भी degree सेम ही है लेकिन 70% से उपर नंबर जिनके होंगे उनको उनका भी net ही है लेकिन उनको jrf भी मिलेगा junior research fellowship मिलेगी सरकार उनको विशेश अवदान देगी चात्रवृत्ति देगी कि हाँ य PhD में admission पा सकते हैं वो भी assistant professor के लिए apply कर सकते हैं लेकिन government उनको fellowship नहीं देगी PhD उनको अपने ही खर्चे पर करना पड़ेगा क्योंकि उन्होंने उस cutoff को पार नहीं किया जिस cutoff में fellowship मिलती है तो एक ही degree है बस आप यह लगा दीजी कि दो ही rank है first और second जो मान लीजिए 100 आएगी उसकी और उसको मिलेगा ज्यारफ junior research fellowship चात्रवर्ती मिलेगी जो कि 35-40,000 के बीच में होगी यह लगभग 4-5 साल के लिए मिलेगी PhD करते हुए और जो 60-70 के बीच में लेकर नंबर देकर आएगा उसको सिर्फ net की degree मिलेगी और वो apply कर पाता है PhD के लिए और assistant professor के लि आती है कि 65 पर ही ज्यारफ मिल रहा है गई बार बच्चे नहीं कर पाते हैं उसका तो पूरे result को देखते हुए देश भर की result को देखते हुए cut off निकाले जाती है और वो 300 number में से cut off निकलती है जिस तरह से fellowship मिलती है तो चलिए अब सबसे पहले हम अपने first paper को discuss कर लेते हैं अच्छी तरह से जिसमें क्या क्या टॉपिक्स लगे हुए हैं और किस किस तरह हैं मैं उसे पढ़ना है तो इसमें total 10 इकाई हैं और पहली इकाई जो है वो है शिक्षण अभिवरत्ती से संबंधित यानि कि teaching aptitude से संबंधित यहां पर प्रश्णा हैंगे और ये भी जो है छे भागों में यह विभक्त है ठीक है छे भागों में छे पार्ट्स ने इसके भी teaching aptitude भी छे पार्ट्स में divide है अब जो इसका पहला पार्ट उसमें शिक्षण के बारे में पुछा जाएगा teaching के बारे में पुछा जाएगा teaching का concept क्या है ठीक है इसके objectives क्या है और levels of teaching क्या ह और स्मरण शक्ति यानि कि memory क्या होगी, understanding क्या होगा, reflective क्या होगा, ठीक है, ये सब चीजे इसमें पुछी जाएंगी, और इसकी विशेस्ता हैं पुछी जाएंगी, और basic requirements जो इसकी हैं, विशेस्ता हैं और मूल अपिक्षा हैं ये आप से पुछी जाएंगी इसमें, इन से स उनके बारे में यहां से questions बन सकते हैं, जो किशोर और वयस्क, किशोर और वयस्क शिक्षार्थी हैं, उनसे क्या पिक्षाइं रखी जाती हैं, वो पिक्षाइं सेक्षिक हो सकती हैं, सामाजिक हो सकती हैं, भावनात्मक हो सकती हैं, ठीक है, यानि कि academic हो सकती हैं, social हो सकती ह यानि कि factors affecting teaching related to मतलब कि जो शिक्षण को प्रभावित करते हैं जो तत्व उनके बारे में या से प्रशन पूछे जाएंगे और इसमें शिक्षक जो है कुछ पॉइंट्स इसके भी अंदर दीगे शिक्षक क्या है उसकी क्या भूमिका है क्या शिक्षक शिक्षण को प्रभावित करता है या नहीं करता सहायक सामगरी जो है teaching aid जो है उसकी कितनी भूमिका है ठीक है support material जीसे हम कहते हैं और instructional जो facilities हैं सस्थागत सुविदाएं हैं उनकी क्या भूमिका है शिक्षण को प्रभावित करने में और सेक्षिक वातावरन जो है वो कैसे बन पाता है जो learning environment and institutions जो है वो किस तरह से बनता है वो शिक्षण को कितनी तरह से प्रभावित कर सकता है ठीक है उसका क्या किस तरह से वो effect करता है teaching को ठीक है तो इन सब चीजों से संबंधित प्रशनया से पूछे जाएंगे अगला जो topic है उसमें कह रहे हैं कि उच्च अधिगम संस्थाओं में शिक्षण की पध्धत ही क्या होनी चाहिए ठीक है methods of teaching in institutions of higher learning जो उच्च अधिगम संस्थाएं है college जो college से related जहां पर college से संबंधित पढ़ाई होती है ठीक है B.A.M.A. या इस तरह से PhD यहां पर पढ़ाई जाती है higher education जहां पर होती है वहाँ पर section की पध्धती कैसे होनी चाहिए क्योंकि आप अगर B.A.D. के लिए पढ़ते हैं B.A.D. में section की पध्धती बिलकूल अलग होती है उसमें section की सिधानत अलग होते हैं विधिया होती हैं कुछ उसके सूत्र होते हैं description के सूत्र होते हैं ठीक है उन तरीकों से हमाँ पर पढ़ा जाता है इसके लावा offline मनाम online पद्धतियां जो होंगी उनके बारे में हमें पढ़ना पड़ेगा ठीक है offline versus online method जो होंगे और इसके लिए कई सारी apps हैं या कोई सारी संस्था हैं जो हैं वो भी है स्वयम जो है और स्वयम प्रभाई वेबसाइट से हैं यह कई सारी साधन हैं जो कि उच्च अधिकम सस्थाओं में शिक्षण की प्रभावित करते हैं या इनके माध्यम से वहाँ पर इसक्षा दी जा सकती है तो उनके बारे में आपर वहाँ से प्रशन पूठा जा सकता है ठीक है अगला जो टॉपिक हो है सिक्षन सहायक प्रणाली क्या होनी चाहिए सिक्षन सहायक प्रणाली से मतलब है teaching support system जो है अब वो teaching support system दो तरह का हो सकता है एक तो जो परंपरागत है यह जो ट्रडिशनल है जो ठीक है और दूसरा जो है वो है modern होगा जो मलब जो ICT based होगा तो वहाँ से सम्मंदित प्रश्णमी यहां से पूछे जाएंगे कि जो traditional तरीका है परंपरागत तरीका और आधुनिक तरीका है कौन साथ तरीका ज्यादा सहायक है सिक्षन में ठीक है कौन-कौन से प्रणालियों का उपयोग आज भी हम कर सकते है और ICT का क्या योगदान है सिक्षन प्रणान करने में ठीक है और लास्ट जो इसका जो टीचिंग अप्रणालियों का लास्ट पॉइंट है इसमें पूछेंगे मुल्यांकन प्रणालियां क्या होनी चाहिए ठीक है evolution system क्या होना चाहिए हमारा elements and types of evolutions ये इसमें पूछे जाएंगे मुल्यांकन के तत्व क्या है और मुल्यांकन का प्रकार क्या होना चाहिए उच्छ शिक्षा में विकल्प आधारित क्रेडिट प्रणाली में मुल्यांकन ये कुछ यहां से बनेंगे यानि कि evolution in choice based credit system in higher education इसके बाद computer आधारित परिक्षा जो ली जाती है ठीक है सब्सक्राइब कर लीजिए उसको और bell icon दबा देजिए ताकि जैसे ही कोई वीडियो अगर आपके बस आएगी तो सीधे आपके बस notification आजाएगा उसका धीरे धीरे वीडियो में पूरा syllabus जो है करा दिया जाएगा आपको अग्जाम से पहले पहले तक और कोशिश यही रहेगी कि जो 50 question आता है सो नमर का जो question आता है यहां से आप अच्छे अंकल लेकर आए ताकि जो आपका subjective है वो आपका मजबूत अगर है तो सीधे जयारफ के लिए क्वालिफाई करें सीधे जयारफ निकालें और अपना fellowship लेकर के अपनी PhD करें और इसका जो अंतिम point है teaching aptitude का वो है मुल्यांकन पध्धतियों में नवाचार जाने कि innovations in evolution system कि नवाचार क्या हो सकता है और उनकी क्या भूमी का है क्या क्या नवाचार हो सकता है संबंधित प्रशनियां से पूछे जाएंगे अगले topic पर चलते हैं जो IKAI 2 है देखते हैं उसमें कौन-कौन से point है IKAI 2 जो है वो शोध अभिवृत्ति पर आधारित है यानि कि research aptitude पर आधारित है ठीक है अब इसमें शोध संबंधित सारे प्रशनियां पूछे जाएंगे जैसे कि शोध क्या है मतलब research क्या है इसकी meaning क्या है ठीक है प्रकार क्या है मतलब कितने types का ये research होता है और इसके विशेष्टाएं क्या है characteristics क्या है इसकी प्रक्टक्षवाद एवम उत्तर यानि कि positivism and post-positivistic approach जो होती है research के लिए उसके उससे संबंधित प्रशनियां से पूछे जाएंगे ठीक है प्रक्टक्षवाद सोध के उपागम क्या है यह यहां से पूछा जाएगा और methods of research यह मतलब कि शोध पध्धतियां क्या होनी चाहिए जोध करते हैं जब आप research करेंगे तो उसकी methods क्या क्या होंगे उसकी पध्धतियां क्या होंगी और वो पध्धतियां किस तरह से हम लागू करेंगे इससे संबंधित प्रशनियां से पूछे जा सकते हैं जैसे कि प्रयूगात्मक पध्धति है विवरनात्मक पध्धति है एतिहासिक पध्धति है गुणात्मक और मात्रात्मक ठीक है जैसे कि experimental, descriptive, historical, qualitative and quantitative methods जोनों है ठीक कि गुणात्मक और मात्रात्मक qualitative और quantitative दोनों तरह के जो जो approaches हैं उनसे संबंधित प्रशनियां से पूछे जा सकते हैं अगला जो इसमें topic है वो है शोध के चरण सोध के चरण से मतलब है steps of research ठीक है इनसे संबंधित प्रशन पूछे जाएंगे उसके बाद है शोध प्रबंध एवम आलेख लेखन ठीक है निकि thesis and article writing format क्या होगा इसका और style क्या होगा इसका इनसे संबंधित प्रशन इसमें पूछे जाएंगे format और संदर भी की शैली क्या होगी शोध प्रबंध एवम आलेख लेखन की आलेख माने article writing जो होती है इसके बाद जो अगला topic है इसका वो है शोध मा ICT का अनुप्रयोग application of ICT in research ICT का प्रयोग आप शोध में कैसे कर सकते हैं research में कैसे ICT का प्रयोग करके अपने research को आप आसान कर सकते हैं या उसका सारा लेकर के आप उसको और प्रभावक बना सकते हैं उसमें और प्रभावत पकता डाल सकते हैं तो यह सब चीज़ें यहां से समदित प्रशने आप आसकते हैं इसके बाद जो अगला topic वो है शोध नैतिकता जानी कि research ethics जो होगी कि आप कितने नैतिक तरीके से शोध करते हैं मतलब उसमें आप copy paste तो नहीं करते हैं आप उसके लिए पुरी तरह समर्पित तो हैं जे आरफ के बाद ठीक है आपने उसका सही उप्योग किया है तो यह सब चीज़ें नैतिक कितने हैं ethics से रिलेक्टर जो प्रशन होंगे आपकी research से समदित जो ethics है तो उससे समदित प्रशने आपर पूछे जाएंगे कि आप जो है अपने कारी के लिए अपने करतब विकिले अपने research के लिए कितना समर्पित हैं और कितना जो है उसको आप उसके प्रशने नैतिक है ठीक है अगली जो इकाई है जो unit है उसमें पूछे उसका जो main topic वो है बोध ठीक है इनकी comprehension इसमें कहा है कि एक गध्यांस आपको दिया जाएगा एक पैसेज आपको दिया जाएगा और उस पैसेज से आपसे प्रशन पूछे जाएगे लेकिन आप यह मान कर चलिए कि जो language से related जो पैसेज दिये जाते हैं अन्य एक्जाम्स में जो वो उस तरह का सरल अकबर था और उसकी राजधानी जो थी दिल्ली थी तो इस तरह से वो मुगल साथ सकता अब यह पैसेज दे दिया और फिर उसमें से प्रशन पूछेंगे कि अकबर की राजधानी कौन से थी वो कौन से वन्श का साथ सकता राजय का नाम क्या था बहुत सरल प्रश्ण जो होते हैं वो दिये जाते हैं एक्जाम से में लेकिन ये जो गध्यान्श होगा ये जो पैसेज होगा ये इतना सरल नहीं होगा इसके आपको अच्छी से तयारी करने पड़ेगी और ये जो होगा ये उसमें से मलब की ये पुछा जागा कि इसको एक आप कौन सा, इसको टॉपिक क्या देंगे, इस पैसेज गो, ठीक है, इसका सीर्षक क्या देना चाहेंगे, और मillब उसमें से ऐसे प्रशन बनेंगे, जो कि उस पैसेज में दिये नहीं होंगे, लेकिन वो आपको बोध के आधार पर, कि उस पैसेज को पढ़कर आप क्या प्रश्ण वो आपसे पूछे जाएंगे बिल्कुल सरल प्रश्ण वाँ से नहीं पूछे जाते तो जैसे अग्जाम में सीटेट में क्या होता है कि जो सब्जेक्टीव पेपर होता है उसमें 15 कोस्चन जो होते हैं वो गध्यान और पध्यान से रिलेटिड होते हैं तो 15 के 15 नंबर उसमें आ जाते हैं बच्चों कि इतने सरल होते हैं लेकिन यहां पर ऐसा नहीं होता यहां पर अगर आप से पांच प्रश्ण इस गज़्जान से पूछे जाएंगे तो बहुत से बहुत तीन नंबर तीन कोस्चन को आप सही सही कर पाते हैं तो इसकी वह अच्छी मतलब है कम कम्मुली केशन की साहा हो उससे संब्मंधित जू प्रश्ण होऊंगे वह इस ञते हो औरavors से पुछे जाएंगे इसका जो पहना टॉपिक है वह संप्रिशन का अर्थ क्या है ठीक और उसके प्रकार क्या हैं और उसका विलक्षन क्या है मतलब में सत्पी और वह को बतानी होंगी इसके बाद मलब वहाँ पर लिखना नहीं है इससे समंदित प्रश्ण होंगे और प्रश्ण में चार आप्शन होंगे उनमें से एक आप्शन में चाटना है अगला जो टॉपिक है वो है प्रभावी संप्रिशन वाचिक एवं गैर यानि कि एफेक्टिव कम जो साधन है मीडिया और समाज गयाँ माज मास मीडिया and society जो है यहां से किस तरह संप्रिशन प्रभावी हो सकता है इन बाधाओं को किस तरह दूर किया जा सकता है इस तरह के प्रशने यहां से बनते हैं तो यह सारी चीज़ें यहां से बताई जाएंगे एक topic यहां से बताया जाएगा अगले टॉपिक पर चलते हैं अगले टॉपिक में कह रहे हैं गणती के तरक अभूम अभिवृत्ति जाएंगे यानि कि mathematical reasoning and aptitude यहां से सम्मंदित यहां से प्रश्ण पुछे जाएंगे जिसमें पहरा जो टॉपिक है वो है तरक के प्रकार ठीक है टाइपस ओफ रीजनिंग तो reasoning से सम्मंदित प्रश्ण पर पूछे जाएंगे और संख्या श्रेणी अक्षर स्रिंखला कूट और सम्मंद गणती के अभिवृत्ति जिसमें के अंश समय और दूरी अनुपात ठीक है और यह समानुपात प्रतिशत्ता लाब और हानी ब्याज और शूट इन से अब को बता दिता हूं इंग्लिष में फ्रेक्शन से टाइम अंड डिस्टेंस जिसे हम कह सकते हैं अनुपात का मतलब रेशियो समानुपात का मतलब जो प्रपोर्शन एंड जो प्रेस्टेज है ठीक है इन से सम्मंदित प्रश्ण होंगे लाब और हानी यानिकी और अभिवित्ति इस फिफ्थ जो इकाई है इस फिफ्थ यूनिट के लिए आप किसी अन्य यूट्यूब प्लेटफर्म का सहरा ले सकते हैं ठीक है आप कहीं और जा सकते हैं इस प्लेटफर्म पर इस चैनल पर आपको इससे संबंदित प्रशने यहाँ पर नहीं बताए जा इस चाहिं को सकते हैं क्योंकि संस्क्रistics से संबंदित हैं संस्क्रित वालों कर देना होता है तो विल्ए जो आवश्यक से क्लियर करना और इसको क्लियर नहीं कर पाते तो ये यारफ रुख जाता है तो इसलिए इस पेपर को हैं tela解olly मेरा ये मानना है कि बहुत अच्छे से sleep को अच्छी तरह से पता हैं और expert हैं तो वह और अच्छी तरह इसको पढ़ा सकते हैं हाला कि और जो अन्य चीजें हैं वह मैं आपको यहाँ पर बहुत अच्छी तरह से बताऊंगा उसके लिए आपको कहीं और जाने की ज़रूरत नहीं है लेकिन गणती तरक और अभिवरित है और logical reasoning जो होगी इससे सम्मधित यहाँ पर पुछा जाएंगे और यहाँ पर मैं आपको बताऊंगा इसमें सारी चीज़ यहाँ पर बताई जाएंगी युक्ति तरक का जो पहला topic है वह है युक्ति के धांचे का बोध यानि कि आपको understanding होनी चीए structure of argument की ठीक है युक्ति कई तरह के हो सकते हैं जैसे कि आप आगे देखेंगा आप युक्ति के प्रकार जो है निगमनात्मक और आगमनात्मक ठीक है यह कि डिडेक्टिव और इंडेक्टिव जो reasoning है यह सब तरक यह पूरी जैसे आपने नियाई दर्शन अगर आपने पड़ा है philosophy of नियाई अगर थोड़ी से उसके बारे मी जानकाति है तो उसमें क्या होता है कि अनुमान प्रमाण जब हम पड़ते हैं तो उसमें दूसरे को बताने के लिए कुछ वाक्यूं का सहारा Lane न पड़ता है थी कि प्रवत पर धुआ उठ रहा है बहुत दूर एक पहाड़ी है वहह Pietrum और अआ तो उसका हेतु देते हैं उसका कारान देते हैं क्योंकि वहाँ पर धुआ है और उसके उधारन की रूप में बोलते हैं कि जहाँ जहाँ धुआ होता है वहाँ आग होती है जैसे कि रसोई घर में तो पुराने जबाने में लकडी से ही आग जला जाते थी रसोई घर में लकड तो यह एक valid logic होगा, ठीक है, तो इस तरह से कई जो है अन्य जो है logics बनते हैं, अब उसमें कुछ valid होते हैं, कुछ invalid होते हैं, ठीक है, जैसे की एक लॉडिक है, कि नेता जो होते हैं वो भरस्ट होते हैं और दूसरा वाक्य दिया कि ओबामा भी जो है एक नेता है ठीक है या कोई भी किसी भी नेता का नाम ने लिजी कि मान लिजी जो बाइडन एक नेता है और इसका जो result निकला, conclusion निकला इन दो वाक्यों का इसका मतलब यह है कि जो वाइडन भी जो है वो भरस्ट है ठीक है तो यह जो conclusion हमने निकाला तो क्या वो एक सही conclusion है जो उपर के जो दो वाक्यों दिये गए थे उन पर उनके उनको आधार मान कर कि सभी नेता भरस्ट है जो वाइडन भी एक नहीं है उनसे मेल नहीं खा रहा है पुरी तरह से उनको व्याक्याइद नहीं कर रहा है तो इस तरह के प्रश्णया से पूछे जाएंगे कि आपको ऐसी तरह के वाक्यों दिये जाएंगे और पूछा जाएगा कि क्या यह जो conclusion है यह वो पर दिये वाक्षों पर मेल खा रहा है या नहीं खा रहा है इस तरह के प्रश्णयां से पूछे जाते हैं ठीक है निगवनात्मक और आगवनात्मक युक्ति का मुल्यंकन जो इसमें लिखा हुआ है और विशिष्टी करण जो है इसका मतलब है कि जो evolution है उसकी जो detective और inductive जो reasoning होगी उससे संबंदित यहां से प्रश्ण पुछे जाएंगे अनुरू पताएं यानि कि analogies जो है उनसे संबंदित प्रश्ण होँगे अगला जो topic वो है वेन आरेक ठीका मनें यानि कि वेन डाइग्राम जो है अब इसमें simple and multiple use of establishing validity of arguments इनके संबंदित जो प्रश्ण होँगे वो आपसे पुछे जाएंगे यानि कि तर्क के वैधता सुनिश्चित करने के लिए वेन आरेक का सरल और बहुप्रयोग यह बहुत famous य इसमें बनते हैं वो आपको यहाँ पर बताया जाएगा अगला जो topic है वो है भारती तरकशास्त यानि कि Indian logic और ज्ञान के साधन जो इसमें दिये गए हैं उससे संबंधित त्रश्णिया पर पुछे जाएंगे भारती तरकशास्त जो है इसमें प्रमानु की संख्या अलग कि अलग दरश्ण के हिसाबसे अलग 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 प्रमान पर आपको अच्छी तरह Attack और यहाँ पैन है ऐसा जो ग्यान हमें हुआ यहाँ ग्यान हमें किस कैसे प्राप्त हुआ ठीक है इसका साधन क्या थै इस ग्यान का और उसके पड़ अगला प्रमान है अनुमान उतों वहां से संबंदित प्रस्ट्विवें बनते हैं वो भी एक बड़ा टॉपिक है तो अनुमा के बारे में भी आपर अच्छी तरह साब को बताया जाएगा अनुमान की संग्रशना कैसे होती है ठीक है structure of kind of anumान इसके प्रकार क्या है ठीक है और व्यापती किसे कहता है हेत्वाफास किसे कहता है क्योंकि जब अनुमान मैं आपको अभी तीन चीज़े बताए कि प्रतिक कि जो प्रतिग्या हेतु अरुधारण, ठीके जो प्रतिग्या के बहुत, पर आग आग है, फिर हेतु दिया गया क्योंकि वहाँ पर धुआ है। तो यह हेतु को इबार इसमें नहीं होता है लेकिन हेतु का आभास हे लékिन हमाँ आभास हो रहा है ठीक है। अगला जो topic है वो है आकड़ों की व्याक्या ठीक है। यानि की Data Interpretation जो है। उससे सम्मन्दित प्रश्नया से पुछ जाएंगे। और यह भी मैं आपको बता देता हूँ कि यह जो topic है Data Interpretation आकड़ों की व्याक्या यह भी आपको इस channel पर नहीं मिलेगा। इस चैनल पर आपको यह नहीं यह टॉपिक क्लियर नहीं करवाया जाएगा क्योंकि इससे समंद्ध जो एक्सपर्ट होते हैं वो अभी हमारे पास नहीं है तो इसके लिए भी आपको किसी और प्लेटफर्म का साहरा लेना पड़ेगा ठीक है आकणों का शुरोत क्या है प्रा erekणन चीना आकणों का मां जो है आकणों ए tau और प्रेटेशन प्रशन बनेंगे अकणों की व्याख्या जो है तो इस तॉपिक के लिए भी आपको किसी और म सार्व लेना पड़ेगा अगला जो टॉपिक है वो है सूचना और संचार प्रद्योगी की यानि की ICT ठीक है information and communication technology और यहां से संबंदे जो भी प्रशन बनेंगे वो भी मैं आपको अच्छी तरह से बताऊंगा सारी चीज़ां हमारे पास हैं पहले से हमने पढ़ा भी हुआ है इसक सब चीज़ों के बारे में हम अच्छी तरह से जानेंगे उसके बाद है digital initiatives in higher education जो शिक्षा में digital पहले हैं वहां से संबंदित प्रशन जो बनते हैं उनको हम समझेंगे और ICT और सुशासन यानिकी ICT और governance and governance जो चीज़ है इस topic के बारे में अच्छी तरह से जानेंगे तो इस first paper में common paper में ठीक है अगला जो unit है उसमें कह रहे हैं भई लोग विकास और परियावरण ठीक है ये एक बहुत बड़ा topic है और बहुत महत्वपून topic भी है people development and environment ठीक है तो इसके topics को फटावर डिसकस कर लेते हैं और फिर यहां से जो notes बनते हैं जो भी points अच्छी तरह से होंगे वह आपको यहां से बताए ही जाएंगे उनसे संबंदित वीडियो आपके पास आते ही रहेंगे आप सब्सक्राइब और notification bell दबा देना इसका तो आपको सीधे notification आ जाएगा कोई भी वीडियो अपलोड होते ही इसके topics को देखते हैं पहला है विकास और परियावरण millennium विकास और संपोशनी है विकास का लक्ष क्या होगा ठीक है millennium development and sustainable development goals जो है वहां से संबंदित प्रशने यहां पर पूछे जाएंगे फिर मानाव और परियावरण सम्यवार नरी जाती है क्रियाकलाप और परियावरण पर उनके प्रभाव तीसरा topic है परियावरण परक म अगय का मतलब क्या है जो वेस्ट है जो सॉलिड हो सकता है ऐक्षीहय तो इन सब चीजों से संबंदित जो होगी जो खिमपूरण होगा electronic जो वेस्ट है यह kya इनका जो है जो है विकास में लोगों के और लोग में और विकास में प्रियावरण में क्या इनका जो है एक तरह से योगदान तो हम नहीं कहेंगे लेकिन इनकी क्या भूमिका है ठीक है उनसे सम्दित प्रशनियां से पुछे जाएंगे जलवायू परिवर्तन जो सबसे बड़ा योजनाय भी गवर्मेंट के द्वारा या इंटरनेशनल फॉरम पर जो लईके आई जाती है उनसे सम्दित प्रशनियां पर आ सकते हैं इसके अलवा जो इसके सामाजिक आर्थिक और राजनितिक आयां क्या है ठीक है जो जलवायू परिवर्तन है सामाजिक पर क्या इसका फरक पड़ता है आर्थिक जो है कितना प्रभावित इसके होता है राजनितिक आयां क्या है इसके ठीक है जो पॉलिटिकल डाइमेंशन जो है इसके वो किस तरह से सम्दित है उनसे सम्दित प्रशनियां से पूछे जाएंगे अगला टॉपिक है मानव स्वास्थ्य पर प् प्रावन है म्रिदा जल भूत आप बायुमास नाभिकी और वन तो यह प्राकृतिक और उर्जा के शुरूत है कुछ प्रशनियां से भी बनते हैं प्राकृतिक जोखिम और आपदाएं जो है यह यहां से भी आपसे पूछे जाएंगे तो अच्छी तरह सब को बताए जो 1986 में हुआ था इंवरेन्मेंटल प्रोटेक्शन एक्ट जो था 1986 का उसको अच्छे तरह सम एक बार पढ़ लेंगे जलवायू परिवरतन संबंदी राश्टरी कारिये उजनाय कौन कौन सी है अंतराश्टरी समझोते कौन कौन से हुए है प्रयास कौन कौन से किये गए ह जास की मॉन्ट्रियल प्रोटोकौल था रियो संब्मिलन था जय विवित्ता संब्मिलन हुआ ठीक है यानि की किन्विंजिया ऑफ बायो डैजीरिसिटे उसके बाद क्योटो प्रोटोकौल आय था एक और पेडिस समंज़ता जो हुआ पेडिस एंग्रिमेंट जो हुआ थ तो उन सब टॉपिक्स को अच्छी तरह समझानेंगे और जो भी प्रश्णयासे बनते हैं उनको हम क्लियर करेंगे अगला जो अगली जो यूनिट है वो है उच्च शिक्षा प्रणाली कैसी होनी चीए हाइर एजूकेशिं सिस्टम हमारा कैसा है घीक है इसने समझत, प्रश्णयासे पूछे जाएंगे इसमें एकुछ टॉपिक्स है उच्च अधिगम, सस्ताएं और प्राचीन भारत में शिक्षा कैसी थी इसके बाद स्वतंतरता के बाद भारत में उच्च अधिकम और शूद का उद्भोग कैसे हुआ भारत में प्राच्य पारंपरिक और गैर पारंपरिक अधिकम कारिक्रम क्या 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 थे और या क्या क्या है व्यावसाइक तक्निकी और कोशल आधरित शिक्षा क्या है और बहुत सरी जानकरिया इनको पढ़ने से आपको मिलेंगे सिर्फ net का एक्जाम आपको देना है इसलिए या आप इनको पढ़ने ऐसा ज़रूरी नहीं है अगर आप स्वतंतर रूप से बहुत सारी नौलेज जो है यहां से मिलती है किसी भी स्लेबस से किसी भी नैशनल लेवल के स्लेबस से आपको बहुत सारी जानकरिया भी मिल सकती है आप जरूरी ने कि एक्जाम पास करने के लिए उनको पढ़ें अब जो मुख्य बात है उसको अच्छी तरह से हम समझ लेते हैं कि 10 एकाईयां हमने अच्छी तरह से जान ली है मुख्य जो बात है वो ये है कि 10 यूनिट इसमें पूछी गई है और प्रत्यग यूनिट से जो है 5 प्रशन बनेंगे ठीक है प्रत्यग यूनिट से 5 प्रशन बनेंगे जो कि 2-2 अंको के होंगे तो 10 unit है हमारे पास और हर unit से 5-5 प्रशन बनेंगे ठीक है तो 10 गुणा 5 होगे कितना 50 और 50 मैंसे हर question जो होगा वो 2-2 अंक का होगा तो यह हो जागा इस तरह से 100 number का प्रशन ठीक है तो 100 number का exam यह होगा और हर unit से 5 प्रशन पुछे जाएंगे और हर प्रशन जो होगा वो 2-2 अंक का होगा और यह जो दृष्टिवान परिक्षार्थी जो है ठीक है उनके लिए तो कुछ graph वाले चित्र वाले प्रशन भी होते हैं लेकिन जो दृष्टिबाधित परिक्षार्थी है ठीक है उनके लिए चित्र वाले प्रश्ण नहीं होंगे, ग्राफ वाले प्रश्ण नहीं होंगे, उनके लिए उतने ही अंकों वाले कुछ अन्य प्रश्ण दे दिये जाएंगे, जिससे कि उनको किसी तरह की कोई समझ्या ना हो, ठीक है, तो चलिए दोस्तों मिलते हैं इसके अगले पार्ट में जहांपर अब हम अच्छी तरह से जो है इससे सम्मंध्य जो प्रश्ण होंगे उनको डिसकस कर रहे होंगे और जो topics इसमें लगे हुए हैं उनको अच्छी तरह से हम जान रहे होंगे डिसकस कर रहे होंगे और अब समझ्या नहीं है मैंने pen tab ले लिया है तो उसी से आप मैं अच्छी तरह से आपर आपको अच्छी तरह बता पाऊंगा और computer की screen ही मेरा board बन जागा पहले एक छोटा सा board था तो उससे बहुत सारी दिक्कत होती थी लेकिन आप pen tab से बहुत सारी समझ्या है जो है solve हो जा आने का मन करता है तो मिलते है नेक्स वीडियो में धन्यवाद नमस्कार